सदी के महानायक अमिता बच्चन पर लगा 10 लाग का जुर्माना 10 लाग की डिमांड की है CAIT यानि Confederation of All India Trades ने दरसल Flipkart का एड देटे टाइम बिग बिलियन सेल में जब अमिता बच्चन ने कुछ ऐसी बाते कह दी जिससे नाराज हो गए रीटेलर्स यानि आम दुकानदार अमिता बच्चन ने एड के जरीए ये कहने की कोशिश की कि हम लोगों को सामान सस्ता ऑनलाइन मिलेगा इससे साधरन दुकानदार खफा हो गए और अमिता बच्चन पर केस कर दिया ये केस केबल मातर अमिता बच्चन पर नहीं बलकि Flipkart के उपर भी किया गया है मगर इस माबले में अभी तक अमिता बच्चन ने कोई जवाब नहीं दिया है और ना ही कोई जवाब मिला है Flipkart की ओर से ये दरसल देश के छोटे दुकानदारों के अगेंस्ट का काम है इससे छोटे दुकानदारों के बिजनस में नुकसान होगा लोग अपना सारा समान ऑनलाइन ही खरीदेंगे दुकान तक जाएंगे ही नहीं Flipkart जैसी बड़ी कमपनी और अमिताब बच्चन जैसे बड़े बड़े आर्टिस्ट बहुत लाब उठाएंगे मगर जो छोटे दुकानदार है उनका नुकसान हो जाएगा और उनकी संख्या बहुत ही ज़्यादा है करोडों में है आप लोग इस मामले में क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताएए आप अमिताब बच्चन और Flipkart के पक्ष में है या फिर आम छोटे दुकानदारों के पक्ष में जरूर बताएए